नमो नारायण। संक्षिप्त भागवत भाग 35। कृष्ण बलराम मथुरा क्यों गए थे? कृष्ण का मथुरा आगमन स्वयं कंस के बुलाने पर हुआ था। कंस की योजना कृष्ण को उनके पिता, भाई और अन्य गोपों के साथ यज्ञ के बहाने मथुरा बुलाकर उनकी हत्या करवाने का था। अक्रूर जी की ब्रजयात्रा। कृष्ण का मथुरा आगमन सुनिश्चित करने के लिए कंस ने अक्रूर जी को भेजा था। अक्रूर जी का आदर सभी यदुवंशी करते थे। अक्रूर जी ने कंस की आज्ञा का पालन किया था, लेकिन वे कृष्ण के भक्त और ज्ञानी व्यक्ति थे। उन्हें कृष्ण की महिमा का पता था। वे जानते थे कि कंस उनका कुछ नहीं बिगड़ सकता, इसलिए कृष्ण बलराम की दर्शन की लालसा में कंस की आज्ञा का पालन करते हुए वे ब्रज गए। अक्रूर जी का ब्रज आगमन। कंस के आदेश के अनुसार अक्रूर जी अगली सुबह गोकुल के लिए निकल गए। अक्रूर जी कृष्ण के भक्त थे। प्रभु के मिलन और दर्शन के उत्कंठा में वे आनंद विभोर होकर मार्ग में चल रहे थे। ब्रज में पहुंचकर उन्होंने गोष्ठ में प्रभु के पैर के निशान देखा। कमल, यव, अंकुशादि असाधारण चिन्हों से कृष्ण का चरण चिन्ह अलग से पहचाना जा सकता था। इन चिन्हों को देखकर वे उस धूली में ये कहकर लौटने लगे कि ओह, ये हमार प्रभु के चरणों का रज है। इसी प्रकार विभोर अवस्था में जब आगे चले तब गाय दूहने के स्थान पर दोनों भाई कृष्ण और बलराम उन्हें मिले। अक्रूर जी कृष्ण बलराम से मिलन। कृष्ण सुंदर पीले रंग के वस्त्र और बलराम नीले रंग के वस्त्र पहने हुए थे और बहुत सुंदर दिख रहे थे। दोनों ही भाई किशोर वय के ही थे। दोनों भाइयों को देखते ही वे अपने रथ से कूदकर उतर गए और उनके पैरों पर गिरकर साष्टांग प्रणाम करने लगे। भावावेश में उनके आंखों से आंसू निकाल पड़े और शरीर पुलकित हो गया। गला ऐसे रुद्ध हो गया कि अपना नाम भी नहीं बता सके। दोनों भाइयों ने उन्हें उठाकर सीने से लगा लिया। एक हाथ कृष्ण ने और दूसरा बलराम ने पकड़ा और बड़े प्रेम से अक्रूर जी को अपने घर ले गए। घर ले जाकर उनका आतिथ्य सत्कार किया, उनका पैर दबाया और उन्हें एक गाय दी। तत्पश्चात नंदजी ने उनका हालचाल पूछा। कृष्ण ने सायंकाल के भोजन के बाद अक्रूर जी के पास जाकर उनसे अपने स्वजन संबंधियों के साथ कंस के व्यवहार, उसके अगले कार्यक्रम के विषय में पूछा। उन्होंने अक्रूर जी को चाचा कहकर संबोधित किया और अपने कारण अपने माता पिता के कष्ट के कारण खेद प्रकट किया। अपने किसी संबंधी के मथुरा से आने के प्रति अपनी इच्छा जाहिर करते हुए उनसे उनके आने का कारण पूछा। इस पर अक्रूर जी ने कंस द्वारा यदुवंशियों के प्रति वैर, कंस का संदेश, उनके आने का उद्देश्य और नारद जी द्वारा कृष्ण जन्म का वृतांत सुनाने इत्यादि सारी बातें उन्हें बता दिया। दोनों भाइयों ने हंसते हुए अपने पिता नंदजी को कंस की आज्ञा सुनाया। नंदजी द्वारा मथुरा जाने की तैयारी। नंदजी ने घोषणा करवा दिया कि सारा गोरस एकत्र करो, भेंट की सामग्री ले लो और छकड़ा जोड़ो। कल प्रातःकाल ही हम सब मथुरा चलेंगे और वहां चलकर कंस को गोरस देंगे।
वहाँ एक बहुत बड़ा उत्सव हो रहा है, उसे देखने के लिए देश की सारी प्रजा इकट्ठी हो रही है। हम लोग भी उसे देखेंगे। जब गोपियों को पता चला कि अक्रूर जी कृष्ण को ले जाने के लिए आए हैं तो उन्हें बड़ी व्यथा हुई। अगले दिन नंदजी दोनों भाइयों और अन्य गोपों के साथ भेंट सामग्रियों के कर मथुरा के लिए चल पड़े। कृष्ण का मथुरा जाना। गोपियां कृष्ण को इस तरह जाते देखकर अत्यंत दुखी हो रही थी। कृष्ण ने एक दूत से उन्हें संदेश भिजवाया कि मैं आऊंगा। गोपियां तब तक उनके रथ को जाते हुए देखती रही जब तक कि वे नजरों से ओझल नहीं हो गए। कृष्ण का मथुरा आगमन प्रकट रूप से अपने राजा कंस के समारोह को देखने के लिए हुआ था, लेकिन इस समय जो वे ब्रज भूमि छोड़कर निकले तो फिर कभी वापस आ नहीं सके। मथुरा के बाद द्वारका उनकी राजधानी बन गई। वे वहीं रहे। बलराम जी के द्वारका रहते हुए एक बार ब्रज आने का उल्लेख भागवत में है, लेकिन कृष्ण के आगमन का नहीं। अपने पालक माता पिता नंद यशोदा और बालपन के सखा गोप गोपियों से कृष्ण की भेंट तीर्थ में हुई, जहां दोनों परिवार सूर्य ग्रहण के बाद स्नान करने के लिए आए थे। अक्रूर जी को जल में भगवान के दर्शन। रास्ते में यमुना जी के कुंड अनंत तीर्थ या ब्रह्मनद में अक्रूर जी ने विधिपूर्वक स्नान किया और जल में डुबकी लगाकर गायत्री मंत्र का जप करने लगे। अक्रूर जी ने जल के भीतर देखा कि कृष्ण और बलराम दोनों भाई जल में बैठे हुए हैं। उन्होंने सोचा कि दोनों भाई तो रथ में बैठे हैं, अगर वे यहाँ आ गए तो रथ में नहीं होंगे। उन्होंने जल से अपना सिर बाहर निकाला तो देखा कि दोनों पूर्ववत रथ में बैठे हैं। उन्हें लगा शायद जल में उन्हें देखना भ्रम रहा हो। उन्होंने फिर से डुबकी लगाया तो जल के अंदर उन्हें श्री शेष जी और उनकी गोद में विराजमान चतुर्भुज श्री भगवान को देखा। सिद्ध, चारण, गंधर्व, प्रभु के पार्षद, प्रजापति, देव और असुर आदि सिर झुकाकर उनकी स्तुति कर रहे थे। भगवान का शांत, मुस्कुराते हुए मुख का सौंदर्य अलौकिक था। उनके शरीर का एक एक अंग दिव्य और ज्योतिर्मय था। समस्त आभूषण, श्रृंगार और उनके विशेष चिन्ह उन पर शोभायमान हो रहे थे। उनके हाथों में पद्म, कमाल, शंख, चक्र और गदा, सीने पर श्रीवत्स का चिन्ह, गले में कौस्तुभ मणि और वनमाला सुशोभित था। ये झांकी देखकर अक्रूर जी का हृदय परमानंद से भर गया। उन्होंने साहस बटोर कर अपना सिर भगवान के चरणों में रखकर गदगद स्वर में उनकी स्तुति करने लगे। कृष्ण ने अक्रूर जी को अपना दिव्य रूप का दर्शन करा कर फिर उसे छिपा लिया। इस रूप के अंतर्धान हो जाने पर अक्रूर जी जल से बाहर आए और अन्य आवश्यक कार्य करके रथ पर सवार हो गए। उस समय वे बहुत ही विस्मित अवस्था में थे। कृष्ण जी ने उनसे पूछा, चाचा जी, आपने पृथ्वी, जल या आकाश में कोई अद्भुत वस्तु देखी है क्या? अक्रूर जी ने कहा, प्रभु, सारे जगत में जितने भी अद्भुत वस्तु है वे सब आप में ही है, क्योंकि आप विश्वरूप है। जब मैं आपको ही देख रहा हूँ तब ऐसी कौन सी अद्भुत वस्तु रह जाती है जो मैंने नहीं देखी हो। ये कहकर उन्होंने रथ हाँक दिया।